वेलकम डू दू दी श्रिश्याम ग्रूप आफ एजूकेशन्स अपनोंने पड़ा था समतल धुवीद प्रकाश तथा दुरुवन गुरुणा की योगिक क्या होता है उसको एक रेखा चित्र के माध्यम से समझा था आज अपने बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक दुरुवन मापी एवं विशिष्ट गुरुणान विशिष्ट गुरुणान मौस्ट इपोर्टेंट टॉपिक है अपने RBC बोर्ड के लिए बहुत ज़्यादा इपोर्टेंट है ध्यान रखना भी अब अपने देखो इनको समझने के लिए सबसे पहले धुरुवन मापी की बात करते हैं अपने धुरुवन मापी को अपने निमन रेखा चित्रों के माध्यम से समझते हैं मतलब ऐशी यंत्र जिनके माद्यम से गुर्णन कौन का मान ग्यात किया जाता है उनको अपने क्या बोलते हैं दुरूवन मापी सबसे पहले कल वाले में आते हैं जो अपनोंने पहले किया था वो रेकाचित्र बनाते हैं आपी देखे सबसे पहले अपने को पता है इसमें क्या होता है एक वर्मी परकाश होता है जो क्या करता है सभी दिशाओं में कमपन आगे बात समझ में क्या करता है सभी दिशाओं में कमपन क्या बोलते हैं इसको एक वर्मी परकाश इस एक वरनी परकाश को निकोल प्रिजम में सी गुजारते हैं अपने पले यह बना लेता हूं फिर सारे टॉपिक समझ में आ जाएंगे उपर वाले जो लिखी में हैं निकोल प्रिजम में सी गुजारते हैं इसको तो अपनी को पता है एक वर्णी परकास जो ऐ धुर्वीद परकास है उसको निकोल प्रिजम में से गुजालने पर परकास का तल एक ही दिशा में कंपन करने लगता है तो देखिए परकास का तल एक ही दिशा में कंपन करेगा इसको अपने कौन सा बोलते है सम्तल धुरुवेद परकाश जब इस सम्तल धुरुवेद परकाश को किसी प्रेक्षन नलीका में सी गुजारते हैं प्रेक्षन नलीका कौन सी जो मैं निकल बताया था जिसमें सॉलीशन भरा होता है अब नलीका ले रहे हैं क्योंकि गुणन कौन निकालेंगे ठीक है प्रेक्षन नलीका लेते हैं उस प्रेक्षन नलीका में वो वीलियन डालते हैं जिस वीलियन में से अपने को सम्तल धुरुवेद परकाश को गुजारना है आगे बात समझ में इसमें से जब अपनी गुजारते हैं तो यहाँ पी क्या है गुजारने की उपरांत या तो शम्तल धुरुवीद परकाश दाईं और गुर्णीत होता है या शम्तल धुरुवीद परकाश बाईं और गुर्णीत होता है यह पनोंने बड़ा थकल या आजएंगे दुम्हों में या क्या होता है दाईयों और या बाईयों ठीक है तो मैं फिर सी अपने डिफाइन कर रहा हूँ फिर अपने पढ़ेंगे दुरुवन मापी यह जितने भी यंत्र है इनको बोलते हैं अपने दुरुवन मापी यंत्रा वली आगे बात समझ में इसको अपने क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं समतल धुरुवीद परकास आप इसको समतल धुरुवीद परकास के वज़ाए सीधा धुरुवीद परकास भी बोल सकते हो अब इसको अपने यहापी क्या बोलते हैं दुर्वन मापी में जिसमें solution of substance रखते है friction नली या नली का कुछ भी बोल दो ठीक है अब देखो यहाँ पे सबसे पहली दुर्वन मापन यंत्रावली हो गई इसमें से अपने define करते हैं गुन्णन कोन को देखो बोलते क्या है गुन्णन कोन किसको बोलते हैं यदि किसी एकवर्नी परकास को Nicole Brism में से गुजारते हैं तो परकास का तल ही की दिशा में कमपन करने लग जाता है उसको अपनें बोलते हैं समतल दुरुवीद परकास अगर इस समतल दुरुवीद परकास को तल को गुर्णीत कर दे तो जिस कोन पी उसका गुर्णन होता है उसको अपनें बोलते हैं गुर्णन कोन कौन सा कोन बोलते हैं गुर्णन कोन तो पहले ही परिवाशा होगी अपना देखो भी गुर्णन कोन किसको बोलते हैं यदि सम्तल धुरुवीद प्रकाश के तल को धुरुवन गुर्णक योगिक जिस कौन पर घुमाता है वह कौन क्या कहलाता है गुर्णन कौन बहुत important बात है जहां से दिखना यदि सम्तल धुरूवीद परकास को धुरूवन गुर्णक योगिक जिस कौन पर घुमाता है उसको अपने बोलते हैं गुर्णन कौन यह या तो दाईयोर गुमाता है या बाईयोर आगे घड़ी की सुई की दिशा में गुमाता है तो गुर्णन कोन में आगे अगे अपनी पलस से डिफाइन करेंगे अगर घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में गुमाता है तो अपने को पता है, माइनस से डिफाइन करेंगे, इसको अपने क्या बोलते हैं, दुरूवन गुर्णक योगी, किसको बोलते हैं L, इस योगी को बोलते हैं, यदि ये L कर दे तो क्या हो जाएगा, वामा वर्थ दुरूवन गुर्णक योगी, और ये हो जाएगा तो कौन लो, मगर गुर्णन कोन का मान यहाँ पे स्तिर नहीं है, स्तिर मान क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो गुर्णन कोन होता है, वो कुछ कारकों पर निर्बर करता है, जिसके कारण इस गुर्णन कोन का मान स्तिर नहीं रहता, तो कौन-कौन सी कारक है, जिसके कारण गुर् प्रभावीत करने वाले कारट कौन कौन को परभावीत करते हैं सबसे पहला देखो सबसे पहला कारट है यहां पर प्रकाश लिया है उसकी तरंग देरिया कहने का मतलब वेवलेंट तो क्या आजेगा प्रकाश की तरंग देरिया प्रकाश की वेवलेंट दूसरा देखो गुर्णन कौन को कौन परभावीत कर सकता है बताओ भी क्या हो सकता है इस वीलियन का ता जिसको अपने किसे डिवाइन करते हैं टी से ठीक है तो दो वीलियन अंदर अपने उने क्या डालते हैं वीलियन आगे किसके अंदर डालते हैं इस नली का तो मतलब यह त्या की गई तूरी आगे क्या परकास द्वारा वीलियन में तैक की गई दूरी ठीक है? और क्या परभावित कर सकता है? देखो भी घुरुनन कौन के मान को परभावित एक तो होगी दूरी होगी ये वाली इस दूरी को अपने किसे रिपर जैन करते हैं? आगी बात समझ में और यहाँ पे जो दूरी लेते हैं अपने उसको लेते हैं decimeter में आगी बात समझ में किस में लेते हैं decimeter में एक decimeter equal 10 centimeter आगी बात समझ में दूसरा यह वीलियन की सांदर्ता और एक बात और बता दू यहाँ पे जो वीलियन की अपने सांदर्ता लेते हैं वो लेते हैं gram par ml में किस में लेते हैं gram par ml में आगी बात समझ में तो अब देखो दूसरी पहली क्या बात हो जाएगी पहली हो जाएगी वीलियन में तैकी की दूरी लेक्स अपने की आजएगा वीलियन की सांदर्ता पांच नमबर क्या हो जाएगा विलाएग उचित विलाएग में अपने मिलाते हैं किसी gram कितने भी gram किसी पदार्थ को अपने आगी बात समझ में gram par ml है अब यहाँ पी देखो विलाएग की प्रकृति क्या है वो भी किस पर निर्वर करती है आगी गुर्णन कौन के मान को प्रभावित करती है तो आगी क्या जेगा विलाएग की प्रकृति या विलाएग का सभाव अब यहाँ पी गुर्णन कौन को ये कारक प्रभावित कर रही है तो इन कारकों के कारण इसलिए गुर्णन कौन को अपने एक विशिष्ट रूप से define करते हैं जिसको अपने क्या बोलते हैं विशिष्ट गुर्णन तो समझ में आगया विशिष्ट गुर्णन अपने क्यों पढ़ रहे हैं क्योंकि गुर्णन कौन के मान को कौन परभावीत करते हैं ये परभावीत करते हैं कारट तो बहुत important बात है कौन करता है सबसे पहले प्रकास की तरंग देरी है आगी दूसरा के आजएगा विलियन का ताप कितना temperature है वो भी depend करता है मान स्तिर नहीं रहता ताप चेंज करने पर इसका मान चेंज आगी विलियन द्वारा तेकी की दूरी मानलो इसकी दूरी को मैंने दूरा और बड़ा कौन सी ए विलियन द्वारा तेकी की दूरी यह वाली इसको मालन मैंने इतना बड़ा कर दिया ज्यादा बड़ा कर दिया तो गुर्णन कोन का मान परभावित होगा नेक्स्ट आजएगा विलियन की सांदरता मालो एक बार मैं क्या ले रहा हूं दू ग् तो यहां पर आजकर तरहूं को सब्सक्राइर Heart च्छ नि हमें किसको सब्सक्राइब टो अपनों ने दुर्वनमापी दुरनमापी अंतर जिसमें घ। अपने जिन्निंट्रों के माध्यम से निकालते हैं। उनको अपने दुरुवनमापी कहते हैं। इसमें वो ही प्रोसीजर हो जाएगा संतल दुरुवीत प्रकास fiction नहीं का यहां पर Nikol पूर भुल सकते है अपने निकोल प्रिजम को क्या बोलते है दुरुबग अब गुर्णन कौन बोलते किसको है समतल दुरुवीत परकाश को यहाँ पे यह जो अपने पास लिया है विलियन या दक्षिन दुरुवन या दुरुवन गुरुणा क्योगिक आगे बात समिच में जिस कौन पर गुम आगे बात समिच में अपने करते है नेक्स्ट नेक्स्टमिक परते हैं विशुष्ट गुर्णन नेक्स्ट्ट परदेंगी सिटगुर्णन देखो भी क्या होता है विशिष्ट गुर्णन अगर अपने simple define करें simple दरीके से बताओं तो धुरुवन की शक्ति को अपने विशिष्ट गुर्णन मगर यहापी विशिष्ट गुर्णन में अपनोंने किया क्या एक तो गुर्णन कौन है जो अपने निकालने है एक विशिष्ट गुर्णन आगे क्या बात समझ में तो अपने सबसे पहले विशिष्ट गुर्णन होता क्या है देखो मैंने यहापी fix कर दूँगा आगे क्या इसको gram पर ml लोगा इसको decimeter में मालो एक decimeter अपने पास लंबी नली है उसमें एक gram पर ml आगे क्या एक gram एक decimeter लंबी नली एक gram पर ml ले लिया इसमें से अगर मैं समतल दुरुवीद प्रकास को बुजारू तो समतल दुरुवीद प्रकास के तल को यदि दुरुमन गुर्णन की ओगिक जिस कौन पर गुमाता है तो वो उसका क्या कहलाता है विशिष्ट गुर्णन आगे क्या मतलब fix value कर दी मैंने यह पर इसकी लंबाई fix कर दी इसमें जो सांधरत है उसको fix कर दिया तब मैं गुर्णन कौन निकालता हूँ ना तो वो गुर्णन कौन नहीं रहता एक specific गुर्णन कौन हो जाता है दुर्णन गुर्णनक योगिक के ग्राम पर अइमल विलियन की संधरता को एक लेलो यहाँ पर एक माल लो चाहे इसको एक और उसमले कोई एक ग्राम पर अमल विलियन की संधरता को एक decimeter लंबी नली में भरकर इसमें समतल दुरुवीत प्रकास को गुजारने पर यदि समतल दुरुवीत प्रकास का तल जिस कोण पर घूमता है उसका विशिष्ट गुर्णन कोण या इसको शोट में क्या बोलते हैं विशिष्ट गुर्णन कहलाता है मेरी बात समझ में आगी एक specific condition डाल के अगर अपने गुर्णन को ग्याद करें तो उसको अपने विशिष्ट गुर्णन करते हैं अगर नॉर्मली देखें तो वो क्या होता है गुर्णन को और अपने नॉर्मली क्यों नहीं लेते क्योंकि अपनों नेकारक पड़े हैं क्यों आगी बात समझ में विशिष्ट गुर्णन होता क्या है दुर्णन की शक्ति आपकी बोड की बुक में इसकी परिवाशा नहीं है ओनली ऐसे लिख रखा है दुर्णन की शक्ति को दवारा डिफाइन की गई है मगर फिर भी मैं आपको परिवाशा बता देता हूं लिखना चाओ तो मैं फिर से बोल रहा हूं यदि किसी धुर्णन गोनक योगी के एक ग्राम पर एमल वीलियन की संदरता को एक डेसिमेटर लंबी नली में भर कर आगे गया बात समझ में समतल धुरूवीत प्रकास को गुजारा जाए तो समतल धुरूवीत प्रकास के तल के गुर्णन को अपने क्या बोलते हैं विशिष्ट गुर्णन कहते हैं ये गुर्णन दाईयोर भी हो सकते है या बाईयोर भी अब देखो इसका में सुत्र क्या होता है बहुत इपोर्टेंड है इसका सुत्र ध्यान से देखना विशिष् करते हैं विशिस्ट गुर्णन बराबर प्रेक्षित गुर्णन कौन जो अपने यहां पर नॉर्मल निकालते हैं प्रेक्षित गुर्णन कौन अपन में वीलियन की सांदर्था इंटो में प्रेक्षिन नलिका की लंबाई अब विशिष्ट गुर्णन को किसी रिपरजेंट करते हैं अल्फा इंब्रेक्षित अल्फा इंब्रेक्षित अब यह निमंकार कौन से हैं स्पेसिल फेक्टर कौन कौन से थे एक तो ताप और दूसरा क्या जाएगी वेमलेंट इन दोनों को उपर लिख देंगे थे आगे क्या ब्रेक्षित लगा के स्पेस्ट गुर्णन है उसके लिए विशिष्ट गुर्णन हो जाएगा special for top special for तरंग देगा किस से रिपरजेंट करते हैं विशिष्ट गुर्णन को इस formula से equal में क्या जाएगा अब प्रिक्षित गुर्णन कौन या तो theta लिख दो या alpha लिख दो लिए तो अपने इंटू c आगे बात समच में I need problem तो विशिष्ट गुर्णन क्या हो जाएगा प्रिचित गुर्णन कोन बटे में क्या जाएगा वीलियन की सांदर्ता इंटो में क्या जाएगा प्रिक्षन नलिका की लंबाई इसको अपने क्या कहते है विशिष्ट गुर्णन कहते है इसको अपने किस से रिपरजेंट करते है alpha in the bracket T and lambda आगे बात समझ में आपर क्या आजएगा alpha प्रेषित गुर्णन कौन अपोन में क्या आ जएगा C into L या L into C Any Problem, अब अपने आगे चलते हैं, देखे भी सबसे पहले मैं फिर से बता देता हूँ अपने यहां पे संतल दुरुवीद प्रकाश है उसको अपने सीधे गुजार दे यहां पे किसी विलियन से तो संतल दुरुवीद प्रकाश का तल दाई और बाई और भूमता है प tartere की लंबाई अब देखो अगर अपने कौन किसी छिजिल मॉलेख्यूल के लिए तो उसको अपने बोलते हैं आन्विक गुर्णन आगे गया बात समझ में क्या बोलते हैं आन्विक गुर्णन आन्विक गुर्णन क्या होगा उस अनू का अनू भार गुणा में क्या जाएगा उसका विशिष्ट गुर्णन आगे गया बात समझ में वो उसका क्या हो जाएग अपने क्या पड़ा आज धुरुवन मापी यंत्रावली होई गी उसके बाद में गुर्णन कौन की परिवाशा बहुत इपोर्टेंड है फिर अपनोंने पड़ा गुर्णन को परभावीद करने वाले कारक कौन-कौन से थे प्रकास की तरंग दे रही है दूसरा अपने आज अंदरता मैंने तुम्हें बताया ग्राम पर एमल में लेते हैं नेक्स्ट अपने क्या जएगा प्रिक्षन नलिका की लंबाई जिसको अपने किसे रिपरजेंड करते हैं डेसेमेटर से आगे बात समझ में उसके बाद में क्या जएगा विलाइक का सभाव जो इसमें अपन जाए समतल दुरुवित प्रकास तल को तो समतल दुरुवित प्रकास का तल योगिक दवारा समतल दुरुवित प्रकास के तल को यदि दाई या बाई और गुणनेत किया जाए तो उस कौन को अपने क्या बोलते हैं विशिष्ट गुणनन क्या होता है विशिष्ट गुणनन बराबर प्रिक्षित गुर्णन कौन बटे में क्या जाएगा विलियन की संदर था इंटो में क्या जाएगा प्रिक्षिन नलिका की लंबाई और इससे अपनी रिपरजेंट किसे करते हैं अगे बात समच में स्पेशल फेक्टर इसलिए यूज किया है इक विल क्या जाएगा अपोड में क्या जाएगा सी इंटो अगे बात समच में अगे प्रोब्लम ओके बाई स्टे सेफ एंड श्टे हो